देखिए अगला क्वेश्चन क्या दिया हमें, प्रश्न है हमारे पास प्रश्न संख्या 30। सिद्ध कीजिए कि cos square theta plus cos square theta into cot square theta बराबर होता है कॉट स्क्वायर थीटा के। तो कोई बात नहीं, देखो ऐसे प्रश्न में हम क्या करते हैं, ऐसे प्रश्न के लिए हम सबसे पहले दायां पक्ष यानी कि एलएचएस, एलएचएस में देखो लेके चलेंगे हम और प्रूफ करेंगे आरएचएस, है ना। एलएचएस ले लेंगे तो एलएचएस क्या दिया है, देखो cos square theta plus cos square theta into cot square theta, ठीक है, ये दिया है। अब एलएचएस हमारे पास ये है। अब देखो यहां से कॉस स्क्वायर थीटा को अगर आप कॉमन ले लोगे बेटा तो अंदर बचेगा वन प्लस, यहां देखो यहां से बाहर आ गया तो यहां वन हो गया, और यहां क्या बचा, यहां बचा cot square theta, cot square theta. अब ये तो है cos square theta as it is, one plus cot square theta को हम लिख सकते हैं कोसेक स्क्वायर थीटा। क्या लिख सकते हैं, कोसेक स्क्वायर थीटा, है ना, क्योंकि क्या होता है formula, cosec square theta minus sec square theta बराबर वन होता है, है ना। तो ये लिख सकते हैं one plus cot square theta को कोसेक स्क्वायर थीटा। अब cos, cos square theta as it is रखो, इसको लिख सकते हैं one upon sine square theta लिख सकते हैं। अब cos square theta upon sine square theta क्या होता है, जल्दी बता दो, क्या ये बराबर नहीं होता कॉट स्क्वायर थीटा के, कॉट स्क्वायर थीटा के। और ये क्या आ गई आपकी आरएचएस आ गई, is equal to RHS. तो यही हमें प्रूफ करना था, तो दैट मीन्स हैंस प्रूव्ड, दायां पक्ष आ गया तो आप लिख देंगे हैंस प्रूव्ड, इसका मतलब इति सिद्धम, है ना।